आज मैं खेल रहा हूं मिरियम दी एसकेब चैप्टर वन और चैप्टर वन का नाम है अलोन तो इस गेम की शुरुवात एक गंदे टीवी से होती है जिसके अंदर कुछ नहीं आता और एक लड़का वो देख रहा हूँ है हम यह decide नहीं कर पाते कि वो लड़का है या लड़की लेकिन हम यह assume कर लेते कि he is he not see और वो लड़का रो रहा है लेकिन मुझे तो ऐसा लगता है कि टीवी में कुछ आता नहीं है एंटीना लगा नहीं है तो basically उसे रोना ही पड़ेगा क्योंकि वो कुछ देख नहीं पाता और select करते ही हमारा chapter 1 का level 1 start होता है लेकिन यहां पर हमें कुछ कहते हैं कि क्या करना है तो हम उपर कुछते हैं और लकड़ी गिरा देते हैं और आगे जाते हैं light के अंदर तब हमें मालूम पढ़ता है कि light में नहीं जाना है और हमारी first date की achievement भी खतम हो जाती है बाद में हम दर्वाजे के पास थप थप आते हैं नौक करते हैं लेकिन कोई दर्वाजा नहीं खोलता है मालूम नहीं क्यों कोई दर्वाजा नहीं खोलता क्योंकि हमें लगता है वो लोग हमसे रूट गए हैं तो हम सामने की और जाते हैं यहां पर एक बकसा होता है जिसे देखकर हमा बटन जो हमें दबाया और यह पत्तर गीरें और वहां पर हमें एक चावी दीची तो वह चावी हमें लेनी है और मुझे लगता है यह चावी लेके वापिस वो दर्वाजा खूलना पड़ेगा तो हम कुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च दिखती है, तो बत्ती के पास आगे हमने उसे बंद करना होता है, तो उपर की एक लाइट अपने बंद हो जाती है, उसका कनेक्शन वहाँ पर है, बहुत दूर-दूर कनेक्शन है, तो हम जा रहे हैं, और एक लाइट हमें दिखती है, तो हम इस बार इसको लेके जाते हैं, साथ कुछ काम आ जाए, तो हम बकसा यहां डालते हैं और नीचे बटन होता है, वो दब जाता है और वो लाइट भी बंद हो जाती है, अब हम उस लकड़ी पर कुद से दूसरी लकड़ी पर जाते हैं, जो उपर नीचे हो रही थी, और यहाँ एक दस्ता आता है, तो दस्त हमें पिचकने के लिए काफी होता है, और एक तुसरी लकड़ी उपर नीचे जाने वाली, तो हम उपर जा रहे हैं, और हमें एक की मिल जाती है, तो हम बुद के ले ले लेते हैं, वापिस अपनी जगा जहां पे थे, वहीं पे आ जाते हैं, नहीं आते हैं, कह सकते हैं, क्य तो वहीं दर्वाजा है बिना तप तप आए खोल दिया क्योंकि चाबी थी और ये लेवल थ्री हम आ गए लेवल थ्री में भी उसी तरह लगता है करना है और मेरे सभी लेवल में यही करना है और इसमें अच्छी बात है कि हमारे पास एक लिफ्ट है उपर नीचे जाने के लिए लेकिन मुझे मालूम नहीं था मैं यहां पर क्या कर रहा था दिवाल के कोने में और यह लिवर खीचके हम नीचे आते हैं इसको सर पटकने का बहुत सौक है मालूम नहीं क्यों साइद वो साइकिक है इसलिए या पागल है इसलिए या फिर बस ऐसे ही अब options तो मैंने आपको दे दिया जवाब आपको नीचे कमेंट में बता देना क्यों पटक रही है सर और हम यहां दरवाजी पर आ गए लेकिन एक खास बात कि हमने की ली ही नहीं और हम दरवाजी पर आ गए थे पानी में भी अब हम नहीं गिर सकते क्योंकि पानी में गिरने से भी मर जाते हैं अब हम नदी के दूसरे छोर पर जाते हैं जहां पर हमें चावी मिलने के आसार है और मिल भी जाती है अब वापिस भी जाना है क्योंकि दरवाजा तो हमको मिल गया कि कहा है दरवाजा और व पहुँच गए ये भी दर्वाजे हम पीना नौक के खोल दिये अब लेवल फॉर में भी लिफ्ट लीवर और नीचे अगर एक गयम आपको खेलनी है तो मैं एक सजेशन दूँगा कि इंटरनेट बढ़ करके खेलिए क्योंकि इतनी एडवोटाइस कि जबी गैम में नहीं होगी इसे ज्यादा भी हो सकती है और कम भी हो सकती है और हम इस चकरी से बत्ते बत्ते आगे दूसरी लिफ्ट और लिवर किंज के ऊपर क्योंकि बीना इंटरनेट के खेलने में ये गेम बहुत मजाती है और वैसे बोलने में तो ये होरर गेम है लेकिन देखते कितनी होरर है ये लिवर कीचा और ये चक्री हमने चालू कर दी जो लाइट वाली चक्री है हमें तो लाइट की चेक्री से बचके जाना था लेकिन कोई बात नहीं चलो देखते हैं लकड़िया बिल्कुल स्टेर्स की तरह रखी हुई है और लिफ्ट लिवर और उपर है तो हम हॉरर गेम की बात करे थे हॉरर और पजल गेम इसमें मेंशन किया हुआ है वजल तो देखते हैं हॉरर का तो लगता नहीं है कि कुछ हॉरर होगा इसमें ओके इस चक्री भी हमें बीच में से काट देती है और उपर ही की और ये लिफ्ट लिवर नीचे बाजू में तराजु है देखते हैं तराजू में क्या रख्खा हुआ है कि मुझे लगता नहीं तराजों में कुछ रखा हुआ है बस उपर नीचे उपर नीचे हो रहे हैं और इस गेम का भी पढ़ाओ खतम हो जाता है अब इसका 6 नमबर के स्टेज में आते हैं 6 नहीं है 5 नमबर लिखा हुआ है पढ़ने में तुम गल्ती करते हो अरे बबुवा लिफ्ट से हम नीचे आए और यह जा रहे है और यहां पर एक काटो पर भी हमें नहीं पढ़ना है क्यूंकि वहां पर भी हमारा मौत लेखी हुई है तो हम अब ध्यान रखेगे अब तु काटो में कुदी तो तेरा तीन दिन का खाना पीना बन वाव अगर खाना पीने की बात करो तो यह कहीं पर भी कूद जाता है अब इस शक्री से हम कैसे बचेंगे चलो देखतें क्योंकि इससे बचने के लिए एक ट्रिक है यह ट्रिक है इस यूज़ करके आप नहीं बच सकते ही क्योंकि उपर भी काटे होते जो आपको चुप जाएंगे वो काटे भी नहीं चुपने है अब यह ट्रिक आप खेलो तब भी यही ट्रिक यूज़ करना क्योंकि इसके अलावा और कोई ट्रिक यूज़ करोगे तो यहां किससे आगे आप नहीं बढ़ पाऊंगे और सेम यहां पर भी वही ट्रीक यूज करना क्योंकि और कोई ट्रीक यहां पर काम नहीं करेगी यह मेरी एक लेजिक ट्रीक है इसके अलावा आपके पास कोई ट्रीक नहीं है यहां पर एक बात मुझे समझ में नहीं आती थी कि मैं वहां पर कूदा क्यूं था लेकिन कोई ब बटन नहीं काम करते और यह हमने बच्टी बंद कर दी तो देख ते लाइट बंद हो जाती को दो तराजु आए बहुत तराजु है और यह हम को मिल गई भापिस आते और लकड़ी पर कूद के यह दूसरा सामने अब लेवल 6 मुझे लगता है ये आखरी होना चाहिए क्योंकि आप मैंने देखा था लग-अलग 6 लेवल है और चैप्टर के और ये लाइट से बचते बचाते कुचते कुदाते हम आगी कए अब यहाँ पे हम नीचे कूद गए लकड़िया बिल्कुल एकदम स्टेर्स की तरह रखी हुई है ताकि हम उपर नीचे जा सके और ये लाइट में आके फिर समर गए लाइट का एक दियान रखना पड़ता है कि लाइट में हम ना आए बहुत ध्यान रखा है पेसंस भी बहुत रखना पड़ता है क्योंकि एक जगह कितने देर तक आप खड़े रह सकते हूं मैं तो नहीं खड़ा रहा था कुद कुद के निकल जाता हूँ लेकिन देखते हैं कौन कितना तूद में है अफकोर्स पान मालूम नहीं ऐसा क्यों करता है मुझे मालूम नहीं था कि मैं वहां पर कूदा क्यों था बस ऐसे ही कूदा और एक अचीवमेंट टैन देट वाली खतम हो गई बसे बूरा तो लगा के मर गया लेकिन अच्छा भी लगा के एक अचीवमेंट खतम हो गई फिर से अब तो पेसंस के साथ केलना पड़ेगा ताकि हम दीरे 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 यह लेवल खतम कर पाए अब लाइट तुम्हारा कुछ नहीं बिगार सकती रहे अब मैं पच्त बचाते जाओंगा कुद्धे कुद्धाते अब मैं बहुत पेसंस रखने वाला हूँ और इतने पेसंस के साथ हमने यह ओके फिर से तराज हुआ है और हम कांटे वाले तराजू में कूद गये थे मुहर को रहा देखनी थी लेकिन मैंने रहा नहीं देखी फिर से पेसंस के कमी दिखाई दे रही है हमाई क्योंकि बिना पेसंस के ऐसा ही होता है चल्दी से करने से और फिर से कुछ हिलता हुआ दिख रहा है मालूम नहीं इसको क्या कहते है लेकिन हिल रहा है और हम बचते बचते आगे जा रहे हैं और यह पड़ाव भी हमने पार कर दिया है और हम आगे आगे हैं यहां पर एक दूसरा लीवर था जो हमने खींचा और नीचे से पानी उपर आया और एक लकड़ी पर हम चड़ गए क्योंकि ज़रूरी था लकड़ी पानी पर तैरती है और इस बाल बुद्धी को तैरना नहीं आता उपर दस्ता है जो हमें पिचकने की पूरी तैयारी कर रहा है और यह मालूम नहीं मैं क्यों कूद कूद यहां पर कर रहा हूँ कि देखते हैं क्या होता है हम पिचकेंगे या नहीं आपको क्या लगता है नेक्स्ट अफिसोड में देखेंगे हम पिचकते हैं या नहीं कोई नहीं इसी में देख लेते बचके निकल जाते हैं और यहीं पर ही हमें लेवल 6 खतम करते हैं और यह चैप्टर 1 खतम हो जाता ह अगर आपने यहां तक वीडियो देख लिये हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि उससे मुझे बहुत खुशी मिलती है अभी भी हम वही बकवाश टीवी देख रहे हैं हमने शुरुवाद में पर्फल कलर सिलेक्ट किया था तो स्क्रीन भी पर्फल कलर की हो गई अब सुरुवाद की तरह यहां पर भी हमें तीन ओप्संस दिये चूज करो एक चीज तो हमने चूज किया साइलेट बटन और यहां पर हमारा चैप्टर वण ओवर हो जाता है thank you guys for watching my video thank you very much